अगर आप दिवाली का फराल बनाने के बारे में सोच रहे हैं तो ये रेसिपी बिल्कुल आपके लिए है। तो आज हम बनाने वाले हैं भावनगरी गाठिया और बिल्कुल हलवाई स्टाइल ये भावनगरी गाठिया आपकी बन जाएगी, वही टेक्सचर और वही क्रिस्पीनेस आपको मिलेगी। और ये जो रेसिपी है आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
Hello friends, welcome to Karuna's kitchen. और सबसे पहले तो आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत बधाई। आज हम जो रेसिपी देखने वाले हैं वो ट्रेडिशनल रेसिपी है और मैंने आपको बहुत इजीली वो समझाई है। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी।
तो भावनगरी गाठिया बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बड़ा सा परात और उसके ऊपर हम रख देंगे छन्नी और जिस पे हम डाल देंगे डेढ़ कप भर के बेसन और इसे हम छान लेंगे। तो इसे हमें अच्छे से छानना है, छानना बहुत ज़रूरी होता है, इसकी वजह से ही हमारे जो सेव है वो हल्के फुल्के से बनते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे बाकी की चीज़ें। इसमें हम डाल देंगे एक टीस्पून नमक, इसी के साथ में हम इसमें डाल देंगे पापड़ खार। तो यहाँ पे मैंने आधा टीस्पून पापड़ खार लिया है, इसी से इसका टेस्ट जो है वही हलवाई स्टाइल आएगा। साथ में हम इसमें डाल देंगे एक टीस्पून अजवाइन जिसे हम मसल के डालेंगे। अब हमने लिया है चार बड़े चम्मच तेल और ये बिल्कुल ठंडा है और इसका हम क्या करेंगे, मोयन लगा देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ में हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा हींग, इससे भी इसका टेस्ट जो है वो बहुत बढ़िया आएगा। और यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के हम इसका एक डो लगा लेंगे। डो लगाते समय आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि आपको डो जो है वो ढीला नहीं बनाना है, तो पानी डालते समय आपको बैच बैच में डालना है। तो अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि नई नई रेसिपीज़ आपके लिए आने वाली है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा तेल ले लेंगे और तेल लेके हम क्या करेंगे, इस डो को मसल देंगे। और अब हम क्या करेंगे कि हाथ के ऊपर हम ले लेंगे थोड़ा सा पानी और डो के ऊपर लगाएंगे। तो हलवाई क्या करते हैं, इसी तरह से पानी लगाते हैं, क्योंकि ऊपर की जो परत है वो कड़क नहीं बनती है। यहाँ पे मैंने गाठिया तलने के लिए तेल गर्म होने के लिए रख दिया था और अब हम यूज़ कर रहे हैं झारा। झारे से ही जो गाठिया है उसका टेक्सचर और इसका जो क्रिस्पीनेस है वो इससे आएगा। अगर आपको झारा इस्तेमाल नहीं करना है तो आप चाहे तो इससे कोई भी मशीन का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम ले लेंगे एक छोटा सा डो और इसको हम क्या करेंगे, इस झारे के ऊपर इस तरह से घिसेंगे। तो ये जो प्रोसेस है आपको बहुत फटाफट से करना है, क्योंकि अगर नीचे से भाप आना शुरू हो गया तो हम सेव को नहीं घिस पाएंगे। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, पहले थोड़ा थोड़ा सा डो ले, जैसे ही आपकी प्रैक्टिस होती है आप फिर चाहे तो डो के क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो ये जो भावनगरी गाठिया है इसका कलर जो है हमें बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, क्योंकि इसका जो कलर है वो हल्का सा पीला या हल्का सा भूरा होता है। तो ये जो भावनगरी गाठिया हमारी बन के रेडी हो चुकी है और आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो परफेक्ट बन के रेडी हो चुका है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।
और इसी तरह की मज़ेदार रेसिपीज़ और देखने के लिए आप बने रहिए Karuna's Kitchen के साथ। और तब तक मैं आपके लिए लेके आऊँगी नई नई रेसिपीज़।